मामला भिंडे जिली के मुल्ली पुरका है जहाँ पर गंगा जाटव ने रपोर्ट की कि उसके छेवर्षी बालक रोहित को कोई अग्यात व्यक्ती बहला फुसला कर ले गया है पुलिस मुख्याले भोपाल के द्वारा चलाए जा रहे ऑपरिशन मुस्कान की तहट पुना उक्त अपराद को गंभीरता से लेते हुए नगर पुलिस सदिक्षक आनिंदराय ने देहाद थाना प्रभारी उधेभान सिंग यादव ब्रजीन रुतोमर और अन्य पुलिस बल की विशिश टीम बताई और अपरांत अबालक की मुख्यविरों के द्वारा पता साज की गए जिसके द्वारान चार जनवरी 2015 को बालक को प्रताब गिरनाम देश्यू चंबल नदी की तरफ ले गए थे मुख्यविर की सूचना पर आरुपी को थाना दिम्दी जिला मुरैना में पकड़ा गया बारीके से पुस्ताज की गई तो वर्ष 2001 में उक्तमरत बालक के परिजनों ने उसकी भांजी की हत्या की थी जिसकी रंजिश का बदला लेने के लिए उसने अपने साथियों के साथ मिलकर चैवडशी मासूम रोहित को ग्राम मुली पुरा से मोटर साइकल पर बैठा कर नेमरी पुरा जिला मुरैना ले गए और एक बोरी में एक बड़ा पत्थर बांध कर चमल नदी में फिक दिया आरुपी गणों के द्वारा अपराध कबूल किये जाने पर आरुपी गणों पर विशेश धाराओं में मर्ग कायम कर तीन आरुपियों को जेल भेजिया गया यह बात सिकल किया है फिर कड़ी दर कड़ी जुलती चलीगी इसको प्रिकार से हमने दोड़ा होता है एक लंबा समय छे साल एक लंबा समय होता है क्या कहीं नभी पुलिस को रुपावर्ट को मिली है इसको देपी इसमें कापी अगलों को मेनद करने पड़ी लगाने जो प्राद युझारा किया गया और अपराद जो होता है वो चिफटा नहीं जिसने भी जो किया दड उसको बोगना पड़ता है इसी सारा नगीर के अगए और बच्चा था छे साल पर इनोसेंट था इसको जल्ची नहीं थी और उसको इनोंने बड़ी बेरमी से मारा है और क्या बज़े निकल गया ही सामने जिसको बज़े बड़ी सिंपल है कि जो महिला जी जिस बच्ची के साथ में रेप गए ता उससी महिला जो उसमें आरूपे थे उनहीं के परिवार के बच्चे को इनोने अगए अगए ते मामला जो है वो इस से रिलेटेड है कि पुरानी जो अगए भोधी उससे बच्ची के मडर का बता लेने के बच्ची के अनोने बच्ची के आना तो